दोस्तों, अगर आप परेशान हैं अपने पीरियड से, यानी कि जो मेरी माताएँ बहनें परेशान हैं पीरियड से, उनका पीरियड खुल कर के नहीं आता है तो इस नुस्खे का सेवन करिएगा। अगर आपने इस नुस्खे का सेवन किया तो आपका जो पीरियड है, रुका हुआ पीरियड है, वो भी खुल करके आएगा। अगर आपका पीरियड मान लीजिए इनरेगुलर है तो वो भी आपका सही हो जाएगा, ठीक है। और बहुत सी माताओं बहनों को पीरियड के टाइम पे काफ़ी दर्द होता है, तो वो दर्द बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि हम बनाने वाले हैं इस नुस्खे को। अगर आपने इस नुस्खे का सेवन किया तो पीरियड से संबंधित सारी प्रॉब्लम आपकी ख़त्म हो जाएगी और आपका जो गर्भाशय है वो बिल्कुल स्वस्थ हो जाएगा, यानी कि अगर उसमें कोई स्वेलिंग वगैरह है तो वो भी आपकी सही हो जाएगी। इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले यहाँ पे लिया है हमने सौंफ। ये जो सौंफ है ये आपके मेटाबॉलिज्म को भी बूस्ट करता है, खाया पिया पचाता है और साथ ही साथ ये आपके इनरेगुलर पीरियड को क्या करता है, रेगुलर कर देता है और साथ ही साथ पीरियड आपका खुल करके भी आएगा। तो इसके साथ में कुछ चीज़ों को मैं और ऐड करना है। सबसे पहले यहाँ पे हमें लेना है एक भगोना, उसमें डाल देना है एक गिलास पानी। दोस्तों बहुत जेन्युइन नुस्खा बता रही हूँ, इसका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है। अब इस पानी में डाल देना है आपको एक छोटा चम्मच जीरा। जीरा क्या करता है कि ये आपके सूजन को ख़त्म करता है, आपके पीरियड को खुल करके लाता है। ये जो भी सामग्री हम इस्तेमाल करेंगे ये सारी सामग्री मिल करके आपके गर्भाशय की सारी प्रॉब्लम को ख़त्म करेगा। अब इसमें हमें डाल देना है अदरक। अदरक के बारे में सभी लोग जानते हैं कि दर्द और सूजन को ख़त्म करता है। बहुत सी माताएं बहनें कंसीव नहीं कर पाती हैं, तो आप कंसीव भी कर पाओगी, क्योंकि ये दर्द और सूजन को ख़त्म करेगा और इनरेगुलर पीरियड को ये खुल करके लाएगा, नस नाड़ियों के सूजन को ये बिल्कुल ख़त्म कर देगा। जब आपके जो न, नलकाएँ होती हैं ना, जिससे कि पीरियड होता है, तो वो नलकाएँ आपकी बिल्कुल सही हो जाएंगी। सही का मतलब स्वेलिंग वगैरह उसमें होगी तो वो सही हो जाएगी, जिससे कि पीरियड आपका खुल करके आएगा। अब इसमें हमने डाल दिया है काली मिर्च, करीबन पाँच से छः दाने काली मिर्च के, और डाल दी है सौंफ। तो आधा चम्मच मैंने इसमें सौंफ डाल दिया है। सारी चीज़ों को डालने के बाद में अब इस काढ़े को पकाना है। जब इसमें एक उबाल आ जाए तो उसके बाद में आपको इसमें क्या करना है, गैस का फ्लेम धीमा करना है और धीमी आंच पे लगातार पाँच मिनट तक इसको पकाना है। इसमें डाल दिया है मैंने थोड़ा सा मेथी दाना, और मेथी दाना के बारे में आप सब लोग जानते हैं कि ये कहीं पर भी स्वेलिंग है, मान लीजिए आपके गर्भाशय में स्वेलिंग है तो ये उसको जड़ से ख़त्म करेगा, ठीक है। मैंने जो भी सामग्री ली है काम उसका एक ही है, यानी कि दर्द को और सूजन को ख़त्म करेगा। और अगर आपके गर्भाशय में कोई भी प्रकार की कोई भी मतलब अशुद्धि है तो आपके गर्भाशय को ये बिल्कुल शुद्ध कर देगा। अब मैं और कितना ज़्यादा खुल के बोलूँगी ना तो मेरा वीडियो ही बेकार हो जाएगा। ठीक तो मैं थोड़ा सा कम बोल पा रही हूँ, इसलिए आप समझ जाइए कि ये आपके गर्भाशय के लिए द बेस्ट है, इसको ज़रूर ट्राई करना। ये बिल्कुल आपके इनरेगुलर PERIOD को ये खोल करके लाएगा। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, इस काढ़े को पकाना है। जब आप इसको धीमी आंच पर पकाएंगे तो इसका सारा अर्क हमें इस पानी में मिल जाएगा। तो ये काढ़ा अगर आपने सेवन कर लिया तो सच बता रही हूँ सारी प्रॉब्लम ही ख़त्म हो जाएगी। देखिए, अगर जैसे मान लीजिए पीसीओडी की प्रॉब्लम है, है PERIOD खुल करके नहीं आ रहा है, इनरेगुलर PERIOD है, तो इन सब चीज़ों के लिए तो भाई देसी नुस्खा ही फ़ायदेमंद होता है। अब यहाँ पे हमने डाल दिया है हल्दी पाउडर, दो चुटकी आपको हल्दी पाउडर डालना है। ये बिल्कुल एंटीबायोटिक की तरीके से काम करेगा, हर तरीके के आपके गर्भाशय के इन्फेक्शन को ये ख़त्म करेगा। जब इन्फेक्शन ख़त्म तो फिर आपका इनरेगुलर PERIOD है वो खुल करके आएगा। आपका PERIOD चाहे दो साल से रुका हुआ हो, चाहे आपका PERIOD तुरंत का रुका हुआ हो, जैसा भी है इनरेगुलर PERIOD, सारा आपका PERIOD खुल करके आ जाएगा, किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम होगी। ठीक है। और इस अगर इस काढ़े का आपने सेवन किया तो आप कंसीव भी इसका, यानी कि बहुत सी जो माताएं बहनें हैं कंसीव नहीं कर पाती तो कंसीव भी अच्छा से होगा, क्योंकि जब PERIOD सही हो जाएगा तो कंसीव भी अच्छे से हो जाएगा। ये काढ़ा हमारा बन करके तैयार हो गया है। अब इस काढ़े को हम छान लेंगे गर्मा गर्म, ठीक है। ये हमने छान लिया है। अब यहाँ पे बता दूँ कि बहुत सी माताओं बहनों को जैसे कि PERIOD के टाइम पे उनके कहीं पेट में दर्द होता है, कहीं उनके तरेट में दर्द होता है, कहीं उनके हाथ पैर टूटने लगते हैं, दर्द होने लगते हैं, तो दर्द बिल्कुल भी नहीं होगा, दर्द को तो आप भूल जाइए। अब आपको क्या करना है, मान लीजिए ये काढ़ा हमने बनाया, अगर आपको डायबिटीज़ वगैरह नहीं है तो आप इसमें थोड़ा सा गुड़ डाल सकते हैं, गुड़ भी अच्छा होता है PERIOD के लिए। मैंने नहीं डाला है क्योंकि बहुत से लोगों को डायबिटीज़ होती है ना, तो इसलिए अगर आपको डायबिटीज़ नहीं है तो थोड़ा सा मीठे के लिए इसमें गुड़ डाल सकते हैं। और इसके बाद में आपको इसको पीना है कब, इसको आपको पीना है सुबह सुबह खाली पेट। जब आप इसे सुबह खाली पेट पिएंगे तो आपके गर्भाशय में सेक लगेगा, गरम गरम पिएंगे ना तो सेक लगेगा, सेक से ही आपका जो गर्भाशय है बिल्कुल शुद्ध हो जाएगा और बाकी का काम ये सारी सामग्री करेंगी ही करेंगी। ये आपके दर्द को, सूजन को, इनरेगुलर PERIOD को बिल्कुल अच्छा कर देगी, बिल्कुल अच्छा। मैं इतना इसलिए बोल रही हूँ कि वाकई में काढ़ा काम करते हैं। तो आप इसको लगातार, आपको पीना कब है, मान लीजिए आपका PERIOD आने वाला है, मान लीजिए जैसे कि इनरेगुलर PERIOD है और आपका मान लीजिए पाँच तारीख को आप PERIOD हो रहे हैं, तो आप उसके एक दो दिन पहले से ही पीना स्टार्ट कर दीजिए, ठीक।
और उसके बाद में जब तक आपका पीरियड रहे तब तक आप इसको पीजिएगा। तो लगातार आपको इतने दिन तक पीना है जब तक आपका पीरियड रहे। तो इससे क्या होगा, एक तो सेक भी अच्छी से लगेगी और दूसरा क्या होगा, आपका पीरियड भी खुल करके आएगा, पूरा क्लीन हो जाएगा आपका गर्भाशय। तो इससे क्या होगा कि आपका जो पीरियड इनरेगुलर है वो भी आपका टाइम टू टाइम होने लगेगा। बहुत सी माताओं बहनों का पीरियड होता ही नहीं है, बिल्कुल इनरेगुलर, कतई इनरेगुलर है। यानी कि मान लीजिए किसी के दो महीने में एक बार आ रहा है, किसी के तीन महीने में एक बार आ रहा है। तो आप इस काढ़े का सेवन करिए, लगातार एक से दो महीने तक सेवन करिए, आपका जो पीरियड नहीं आता है वो पीरियड खुल करके आने लगेगा। बहुत गजब का नुस्खा है, करके देखिएगा, रिजल्ट आपको स्वयं देखने को मिलेगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।